जय हिंद दोस्तों। जैसा कि आपको पता है कि Two Block System एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक भी और बहुत ही कंफ्यूजिंग टॉपिक भी है। यहाँ से क्वेश्चन जो हमारे एग्जाम में आते हैं तो दिमाग एकदम चकरा जाता है कि कैसे क्वेश्चंस को करें। तो बहुत ही शानदार और बहुत ही ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट के साथ में Two Block System हम पढ़ेंगे, देखेंगे। यहाँ पर कुछ छोटे से कॉन्सेप्ट है, उस कॉन्सेप्ट से Two Block System के कोई भी क्वेश्चन आएगा आप आसानी से कर ले जाएंगे। Two Block System एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है जो आपका JEE के लिए भी आता है और NDA में भी यहाँ से क्वेश्चंस आए हैं, यानी NJEE, NDA plus JEE दोनों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आइए हम समझते हैं। जैसे हमने कहा कि हमारे पास में एक सरफेस है और इस सरफेस पे दो ब्लॉक रखे हुए हैं, टू ब्लॉक है, ठीक है। एक का मास है एम वन और दूसरे का मास है एम टू। एम वन और एम टू के बीच में कुछ फ्रिक्शन दिया हुआ है, कोई भी फ्रिक्शन की वैल्यू दी हुई है, लेट सपोज दैट म्यू, और ये वाला सरफेस जो है वो फ्रिक्शनलेस है, यानी इसकी वैल्यू जीरो है, मतलब इसमें फ्रिक्शन नहीं है। अब हम करते क्या है, एम टू वाले पर फोर्स लगाते हैं। पहला कॉन्सेप्ट तो ये है कि नीचे वाले पर फोर्स लगाएं। दूसरे में कभी-कभी क्या होता है ना कि ऊपर वाले पर फोर्स लगा दिया जाता है। तो कोई भी कॉन्सेप्ट हो, ऊपर वाले पे फोर्स लगा देंगे एफ, और ये म्यू है। दोनों का तरीका हम एक बार बताएंगे, एक ही कॉन्सेप्ट है, दोनों तरीके आराम से कोई भी क्वेश्चन आएगा सॉल्व कर ले जाएंगे। समझिएगा, जब भी ऐसे क्वेश्चन आए तो आपसे पूछेगा कि क्या दोनों ब्लॉक साथ साथ चलेंगे। पहला क्वेश्चन तो उसका ये होगा कि क्या दोनों ब्लॉक साथ साथ चलेंगे, अगर साथ साथ चलेंगे तो उसका एक्सेलेरेशन क्या होगा, और अगर दोनों ब्लॉक साथ साथ नहीं चल रहे हैं, अलग अलग चल रहे हैं, तो उसका एक्सेलेरेशन क्या होगा। ये सारे क्वेश्चन हमसे पूछ सकता है, ठीक है। तो चलिए हम बात करते हैं, जब भी ऐसे क्वेश्चन होंगे सबसे पहले हम इस पूरे सिस्टम का कंबाइंड एक्सेलेरेशन निकाल लेंगे। कंबाइंड एक्सेलेरेशन मतलब एसी, पूरे होल सिस्टम का एक्सेलेरेशन निकाल लो। तो पूरे होल सिस्टम का एक्सेलेरेशन क्या है हमारा, एक्सेलेरेशन क्या होता है, फोर्स अपॉन मास। फोर्स कितना लग रहा है एफ, और मास कितना है M one plus M two. पूरे सिस्टम का मास कितना है M one plus M two. ये हमारा निकल जाएगा कंबाइंड एक्सेलेरेशन, पूरे सिस्टम का एक्सेलेरेशन, ठीक है। अब फिर आप करेंगे क्या, एक बात देखिए, जब आपने फोर्स इस पर लगाया तो ये दोनों ब्लॉक भी क्या होंगे, मोशन में आएंगे, इन दोनों के बीच में रिलेटिव मोशन होगा। तो रिलेटिव मोशन के कारण इस ब्लॉक पे फ्रिक्शन किधर लगेगा, पीछे की तरफ, और इस ब्लॉक पे फ्रिक्शन किधर लगेगा, आगे की तरफ। ये तो आपको पता है क्योंकि ये मोशन करना चाहेगा, क्योंकि रेस्ट में है तो मोशन करना चाहेगा, फ्रिक्शन के कारण क्या होगा, ये आगे चलेगा। तो इस फ्रिक्शन की वैल्यू निकाल दीजिए, क्योंकि ये ब्लॉक इस फ्रिक्शन से चलना चाह रहा है और इसकी मैक्सिमम जो फ्रिक्शन होगा, जो एक्सेलेरेशन होगा, वही हम निकाल लेंगे, और जो इसका मैक्सिमम एक्सेलेरेशन होगा हम उसे यहाँ पर रिप्रेजेंट करेंगे औकात से, ठीक है, कि इसकी औकात कितनी होगी। तो भैया ये एम वन कितने एक्सेलेरेशन से चल रहा है, फ्रिक्शन से चल रहा है, यानी एफ एस, एफ एस की वैल्यू क्या होता है, म्यू इंटू आर, आर की value M one into G, क्योंकि इसका मास कितना है M one into G. F S, F S equal to M one into A. तो ये जो ए आया है ये इसका क्या है, औकात है, ये इसकी औकात है।
हम इसको औकात से रिप्रेजेंट करते हैं, बाकी ये मैक्सिमम वैल्यू है। म्यू एम वन जी, तो M one M one cancel आ जाएगा। जो इसकी औकात आई वो कितनी आई, इसकी औकात आई म्यू इंटू जी, यानी ये इतने एक्सीलेशन से मैक्सिमम चल सकता है। अब यहाँ पर आपको केस समझना है, बस यही केस समझ लीजिए, कोई भी क्वेश्चन आराम से कर ले जाएंगे। अगर कंबाइंड एक्सीलेशन औकात से छोटा है या बराबर है, मतलब कंबाइंड एक्सीलेशन औकात से छोटा है या बराबर है, तो दोनों ब्लॉक साथ साथ चलेंगे, साथ साथ चलेंगे, ठीक है। लेकिन औकात से अगर कंबाइंड एक्सीलेशन औकात से बड़ा है, औकात से बड़ा है, तो दोनों अलग अलग चलेंगे, दोनों अलग अलग चलेंगे। तो अलग अलग चलेंगे तो दोनों का अलग अलग एक्सीलेशन क्या होगा भाई, साथ साथ चलेंगे तब तो एक्सीलेशन यही होगा, साथ साथ चलेंगे तो यही एक्सीलेशन होगा जो कंबाइंड एक्सीलेशन था। लेकिन अगर अलग अलग चलेंगे तब एक्सीलेशन क्या होगा, तो अलग अलग चलने पर एक्सीलेशन देखिए, ऊपर वाले का एक्सीलेशन तो हमने निकाल ही लिया है, कितना, म्यू इंटू जी, तो एम वन वाले का एक्सीलेशन क्या हो जाएगा, A equal to mu into G, ऊपर वाले का। नीचे वाले का एक्सीलेशन हमको निकालना है, तो नीचे वाले पर फोर्स किधर लग रहा है, आगे की तरफ, फ्रिक्शन फोर्स किधर लग रहा है, पीछे की तरफ। तो बड़ा ये है, छोटा ये है, बड़े में से छोटे घटाएंगे एक्सीलेशन आ जाएगा, बड़े में से छोटे घटाएंगे एक्सीलेशन आ जाएगा, ठीक है। तो एक्सीलेशन अगर हम बात करें, acceleration A equal to F minus F S, F S की value mu M one G और अपॉन मास, मास की वैल्यू एम टू, ये दूसरे वाले का एक्सीलेशन आ गया। बस यही करना है हमें। सबसे पहले करना क्या, कंबाइंड एक्सीलेशन निकालो, फिर इसकी औकात निकालो। औकात निकालने के बाद में हम देखेंगे कि अगर कंबाइंड एक्सीलेशन औकात से छोटा है या बराबर है तो दोनों साथ साथ चलेंगे, साथ साथ चलेंगे तो एक्सीलेशन यही होगा। लेकिन अगर कंबाइंड एक्सीलेशन औकात से बड़ा आता है तो दोनों अलग अलग चलेंगे, अलग अलग चलेंगे तो ऊपर वाले का एक्सीलेशन हो जाएगा म्यू इंटू जी और नीचे वाले का एक्सीलेशन हो जाएगा F minus mu M one G upon M two. ठीक है, आइए इस पर एक क्वेश्चन को समझते हैं, इस पर एक क्वेश्चन को समझते हैं। जैसे हमारे पास में एक क्वेश्चन दिया, acceleration of the block friction force, ठीक है, एक्सीलेशन ऑफ द ब्लॉक ये निकालना है और फ्रिक्शन फोर्स निकालना है। थ्री के जी का टू के जी का मास है, इस पर फोर्स आगे लग रहा है बीस न्यूटन, इसमें है कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जीरो पॉइंट फाइव और नीचे वाला स्मूथ स्मूथ सरफेस है। अब <coughs> एक्सेलेरेशन ऑफ द ब्लॉक निकालना है, तो पहले ये देखो दोनों साथ साथ चल रहे हैं या अलग अलग चल रहे हैं। इसके लिए हमें क्या करना पहले पहले इसका कंबाइंड एक्सेलेरेशन निकालिए। कंबाइंड एक्सेलेरेशन कितना होगा, फोर्स कितना है बीस और दोनों का मास कितना है पाँच, तो कितना आ गया four metre per second square. ठीक है, combined acceleration four metre per second square. अब ऊपर वाले पर इसमें फ्रिक्शन फोर्स किधर लगेगा, पीछे, इसमें फ्रिक्शन फोर्स किधर लगेगा, आगे। तो फ्रिक्शन फोर्स के कारण हम ये बॉडी आगे चलेगी, तो इसकी औकात निकाल लो।
औकात, औकात के लिए हमने बताया आपको म्यू इंटू जी, <clears throat> म्यू कितना 0.5, जी की वैल्यू 10, यानी ये कितना आ गया 5। अब आप देखो इसका जो कंबाइंड एक्सेलरेशन है इसके औकात से क्या है, छोटा है, यानी कंबाइंड एक्सेलरेशन औकात से छोटा है। अगर छोटा है तो दोनों कैसे चलेंगे, बताया था, अगर छोटा दोनों कैसे चलेंगे, साथ साथ चलेंगे, यानी दोनों साथ साथ चलेंगे। अगर दोनों साथ साथ चलेंगे तो दोनों का एक्सेलरेशन क्या होगा, जो इसका था कंबाइंड एक्सेलरेशन का, यानी दोनों का एक्सेलरेशन क्या होगा, 4 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। पहला आंसर का हमारा आ गया 4 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। देखिए खट से आपका आंसर आ गया, 10 सेकंड के अंदर भी आपका आंसर आ सकता है, बस थोड़ा सा दिमाग आपको लगाना पड़ेगा और कैलकुलेशन सॉल्व करना पड़ेगा। फिर कह रहा फ्रिक्शन फोर्स, फ्रिक्शन फोर्स कितना होगा, तो फ्रिक्शन फोर्स की अगर हम बात करें तो देखिए <coughs> भाई यहाँ पर फ्रिक्शन फोर्स तो हमने निकाला ही है, इसकी औकात निकाल ली थी, तो friction force F S equal to क्या होगा, म्यू इंटू आर, आर की value M one into G, mu कितना दिया है 0.5, एम वन की वैल्यू 2, जी की वैल्यू 10, तो ये पॉइंट से हट जाएगा, फाइव टू ज़ा टेन, फ्रिक्शन फोर्स की वैल्यू कितनी आ गई 10 न्यूटन, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी 10 न्यूटन। ठीक है, जो हमसे पूछेगा हम वो निकाल देंगे, बस हमें यही चीज़ याद रखना है, कंबाइंड एक्सेलरेशन और औकात। ठीक है, अच्छा अब हमने कहा कि अगर कभी कभी फोर्स ऊपर लग जाए तो, जैसे इसमें देखिए फोर्स ऊपर लग रहा है, कुछ नहीं करना है, सेम वही कॉन्सेप्ट है, सेम वही चीज़ है, बस फ्रिक्शन का थोड़ा सा फेरबदल है। तो यहीं पर देख लीजिए फोर्स किधर लग रहा है, ऊपर, तो इन दोनों के बीच में रिलेटिव मोशन होगा, इसमें फ्रिक्शन किधर लगेगा, पीछे की तरफ, और इसमें फ्रिक्शन किधर लगेगा, आगे की तरफ। यानी अब कौन चलेगा फ्रिक्शन से, ये चलेगा, ये वाला नहीं चलेगा, फ्रिक्शन से ये वाला चलेगा। ठीक है, तो सबसे सबसे पहली चीज कंबाइंड एक्सेलरेशन, कंबाइंड एक्सेलरेशन क्या होगा, ए इक्वल टू फोर्स कितना है 100 अपॉन मास कितना है 40 और 10 50, यानी कंबाइंड एक्सेलरेशन कितना आया 2 metre per second square. Combined acceleration निकाल लिया। अब भाई फ्रिक्शन निकालना है, फ्रिक्शन, लेकिन फ्रिक्शन कैसे निकालेंगे, इससे निकालेंगे नहीं, फ्रिक्शन से कौन चल रहा है, ये वाला चल रहा है, ये फ्रिक्शन से चल रहा है। तो अगर ये फ्रिक्शन से चल रहा है तो इसकी वैल्यू हमें निकालना है, क्या होगा, तो अगेन फ्रिक्शन फोर्स का formula F S equal to क्या होता है, म्यू एम वन जी, अभी बताया था एफ एस की वैल्यू म्यू एम वन जी, लेकिन चल कौन रहा है फ्रिक्शन से, ये चल रहा है ना, तो इसका एक्सेलरेशन निकालो, यानी इसकी औकात निकालो, औकात क्या होगा, फ्रिक्शन फोर्स यानी फोर्स की value mu M one G upon इसका मास कितना है एम टू। अब निकाल लीजिए, म्यू की value zero point four, M one की वैल्यू टेन, जी की value ten upon M two की वैल्यू, एम टी कितना है फोर्टी। इस पॉइंट से ये ख़त्म हो गया, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, फोर फोर जा वन हो गया, यानी औकात हमारी कितनी आ गई है वन। अब आप देखो यहाँ पर combined acceleration two metre per second square है और औकात कितनी आई है एक, मतलब कंबाइंड एक्सीलेशन जो है वो औकात से क्या हो गया है बड़ा। अगर कंबाइंड एक्सीलेशन औकात से बड़ा होगा तो दोनों कैसे चलेंगे, अलग अलग चलेंगे। अगर अलग अलग चलेंगे दोनों का अलग अलग एक्सीलेशन निकाल लीजिए। तो इसका एक्सीलेशन निकाल लीजिए, इसका इसका एक्सीलेशन तो हमने निकाला ही है, कितना आया वन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो ये कितने से चलेगा, वन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से। ये कितने से चलेगा, तो इस पर फ्रिक्शन फोर्स आगे लग रहा है, फ्रिक्शन फोर्स किधर लग रहा है पीछे। तो एक्सीलेशन अगर ए टू निकालेंगे टेन के जी का, तो एफ कितना hundred minus F S, F S की value mu M one G, तो यहाँ से पॉइंट से जीरो हट जाएगा और फोर्टी, एफ एस कितना आ जाएगा फोर्टी, और अपॉन मास कितना टेन, तो ten minus forty sixty by ten यानी जीरो से जीरो कैंसिल, एक्सेलेरेशन कितना हो गया सिक्स मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो ये कितने से चलेगा सिक्स मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से। और फ्रिक्शन फोर्स, तो फ्रिक्शन फोर्स तो अभी निकाला था, कितना आया था आपका फोर्टी, फ्रिक्शन फोर्स कितना आया हमारा फोर्टी। तो इस तरह से बहुत ही प्यार से कोई भी Two Block System का क्वेश्चन आएगा आप आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, तो मैं ये क्वेश्चन आपको दे रहा हूँ, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर ज़रूर बताइएगा कि क्या होगा। अगर हमारे पास में एक सिस्टम है, इसकी वैल्यू है फिफ्टी के जी, इसकी वैल्यू है ट्वेंटी के जी और हम फोर न्यूटन का फोर्स लगा रहे हैं, इन दोनों के बीच में फ्रिक्शन है ज़ीरो पॉइंट फोर, इसके बीच का फ्रिक्शन है म्यू। तो आपको बताना है कि ये साथ साथ चलेंगे या अलग अलग चलेंगे। अगर साथ साथ चलेंगे तो इनका एक्सेलेरेशन क्या होगा और अलग अलग चलेंगे तो इसका एक्सेलेरेशन क्या होगा। बिल्कुल बहुत ही कम समय में आप ऐसे क्वेश्चंस को कर सकते हैं। मिलते हैं ऐसे ही ट्रिक के साथ में नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।